जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार Accountingguru में। तो आ, क्या हालचाल है आप लोगों का? आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने इस नए सेशन को। और इस नए सेशन में हम लोग क्या बात करेंगे बेटे, आज की क्लास में हम बात करने जा रहे हैं आपका liability of the third party के बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं। और इससे पहले का जो लेक्चर है वो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को क्लिक करेंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगा, इलेवन, ट्वेल्थ और bcom, इन सब में आपको कोई इंटरेस्ट तो है नहीं, लेकिन हाँ सीए वाले में आपका इंटरेस्ट है तो उसको आप क्लिक करिए। Account का भी वहीं पे मिल जाएगा और आपको लॉ वाला भी मिल जाएगा। चलिए फिर शुरू करते हैं। Liability to the third party, section 25 to section 27। देखिए इसमें क्या कहता है, कहता है the question of the liability of the partner to the third party may be considered as the different head as they are follow. इसका मतलब क्या है कि जब एक पार्टनर किसी भी पर्सन से कॉन्ट्रैक्ट करता है या जब किसी भी थर्ड पार्टी से कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उसकी लाइबिलिटी कितनी हद तक जाती है या उस लाइबिलिटी को हम कितना एक्सटेंट ले जा सकते हैं, उसी के बारे में हम आज यहाँ पे क्या करने जा रहे हैं, चर्चा करने जा रहे हैं। सबसे पहला पॉइंट कहता है कि liability of the partner for act of the firm. मतलब क्या है इसका? इसका सीधी सी, इसका सीधा सीधा मतलब है कि जो फर्म की लाइबिलिटी है वो आपकी पार्टनर की भी लाइबिलिटी है। एक पार्टनर अगर प्रिंसिपल है तो वो एक समय में आपका एजेंट भी है। तो अगर आपने किया हो या ना किया हो, जैसे सपोज करिए कि दो पार्टनर, ठीक है, जैसे सपोज करिए कि कितने पार्टनर हैं आपके, दो पार्टनर हैं, एक का नाम राम है और दूसरे का नाम क्या है आपका, श्याम है, ठीक है। एक का नाम क्या है आपका, राम है, इस वाले का नाम क्या है आपका, राम है, और इस वाले का नाम क्या है आपका, श्याम है। तो श्याम ने किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया मतलब जैसे मान लीजिए इसने बैंक से जाके लोन ले लिया, ठीक है, तो जो इसने लोन लिया होगा तो क्या इसने अपने नाम से लोन लिया होगा या फर्म के नाम से लोन लिया होगा, सवाल ये उठता है। तो आपने कहा सर अपने नाम से लिया मान लीजिए एक मिनट के लिए, तो अगर इसने अपने नाम से लिया तो राम क्यों रिस्पॉन्सिबल है भाई? अगर आप अप-, राम, अ, श्याम अपने नाम से ले रहा है तो राम रिस्पॉन्सिबल नहीं है, लेकिन हाँ अगर ये र-, श्याम ने जो लोन है वो फर्म के नाम से लिया हो, वो आपका किसके नाम से लिया हो बाबू, फर्म के नाम से लिया हो, तो उस केस में श्याम भी रिस्पॉन्सिबल है और श्याम के साथ साथ आपका राम भी क्या है, रिस्पॉन्सिबल है, यानी ज्वाइंटली रिस्पॉन्सिबल हैं ये लोग।
पढ़िए क्या लिखा है, कहता है every partner is a liable jointly with the other partner and also severally for all the act of the firm done while he is a partner. आप एक पार्टनर के तरह पे काम कर रहे हैं तो आपके कार्यों के द्वारा आपने जो कार्य किया है उसके लिए आप जितने रिस्पॉन्सिबल हैं उतने ही रिस्पॉन्सिबल आपके बाकी पार्टनर भी हैं। पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? यानी जो पार्टनर की लाइबिलिटी होती है वो ज्वाइंटली लाइबिलिटी होती है। ज्वाइंटली का मतलब ये होता है कि आप भी रिस्पॉन्सिबल, सामने वाला भी क्या आपका रिस्पॉन्सिबल। पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? चलिए अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब इसी को हम थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं, यानी सेक्शन 25 को हम एनालिसिस करते हैं। और सेक्शन 5 में एनालिसिस में देखिए क्या लिखा है, कहता है the partner are are jointly and severally responsible to the third party for all the act which come under the scope of their express और इम्प्लाइड अथॉरिटी। यानी आप देखिए एक शब्द यहाँ पे देखिए जरा क्या लिखा है, कहता है which come under the scope of their express और इम्प्लाइड अथॉरिटी। मतलब क्या है इसका? मतलब ये है कि अगर जैसे अगर मैं श्याम की बात करूं तो श्याम को राम ने, जैसे मान लीजिए श्याम की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है या जो श्याम का अथॉरिटी है वो सिर्फ कितने रुपए तक की थी, दस हज़ार रुपए तक की थी। यानी श्याम को रिस्पॉन्सिबिलिटी कितने रुपए तक की थी लोन लेने की, दस हज़ार रुपए तक की लेने की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, अथॉरिटी दस हज़ार तक की थी। लेकिन अगर श्याम दस हज़ार रुपए तक का लोन लेता है तो उस लोन में रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी रहेगी, राम की भी रहेगी। लेकिन इन केस अगर श्याम इस लोन की रकम को बढ़ाकर एक लाख कर दे, यानी इसकी रिस-, इसकी अथॉरिटी कितने रुपए की थी, एक लाख, सॉरी दस हज़ार की थी, लेकिन इसने कितना ले लिया, एक लाख ले लिया। तो क्या अब इस एक लाख के लिए राम रिस्पॉन्सिबल रहेगा? आंसर है नहीं। इसी वजह से ये शब्द यहाँ पे लिखा गया है which come under the scope of their express और इम्प्लाइड अथॉरिटी, यानी ज-, जितने तक आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जितने तक आपकी अथॉरिटी है, उतने तक ही आप दूसरे को क्या कर पाएंगे, बाइंड कर पाएंगे। इससे ज़्यादा आप किसी दूसरे को बाइंड नहीं कर सकते। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? अब आगे देखिए क्या लिखा है, कहता है this is a because that all the act done with the scope of the authority are the act done toward the business of the firm. यानी आपकी ज-, स्कोप का मतलब क्या होता है, कार्य ही कार्य होता है ना, क्षेत्र होता है ना। तो जितना आपको कार्य दिया है उतने के लिए उतना कार्य सबकी कंसर्न पे दिया होगा ना। बात बताइए, अगर कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को कार्य देता है तो वो अपनी कंसर्न पे ही तो देता है।
जैसे मैं आपसे कहूँ कि बेटा ज़रा जाके चाय लेकर आओ, तो चाय के लिए मैंने आपको स्कोप की, आपका अथॉरिटी कितना दे दिया, चाय का दे दिया। अब आप चाय के साथ समोसे भी लेकर आ जाओ, समोसे के साथ और भी कुछ अगड़म बगड़म लेके आ जाओ और कह दो सर ये देखो बिल, तो मैं क्या उसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहूँगा? मैं तो सिर्फ चाय के लिए रहूँगा ना भाई। अब आप कहो कि सर मैंने मंगाया दस रुपये की चाय, आप एक हज़ार का लेकर चले आओ, आप क्या लेके चले आओ, एक हज़ार का लेके चले आओ, तो मैं आपके लिए रिस्पॉन्सिबल उस एक हज़ार के लिए नहीं रहूँगा, मैं नौ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं रहूँगा, बल्कि कितने रुपए के लिए रिस्पॉन्सिबल रिस्पॉन्सिबिलिटी लूँगा, दस रुपये की लूँगा। बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? पॉइंट क्लियर हो गया। अब देखिए इसमें एक चीज़ लिखा है, कहता है the expression और act of the firm can not can note any act or omission by all the partner or any partner or agent of the firm which give rise, uh, rise to the right enforceable or by the against the firm against the order bring in case of under section 25. It is necessary that the act of the firm in respect which the liabilities are brought to be the enforced against the party must be, uh, must have been done while he was a partner. यानी ये देखिए सेक्शन 25, अच्छा एक बात बताइए, सेक्शन 25 वाला कॉन्सेप्ट याद है सबको कि नहीं याद है? बताइए सेक्शन 25 में क्या था? सेक्शन 25 कहता था विदाउट कैश, विदाउट कंसिडरेशन वाला पॉइंट था कि नहीं था? इसमें कहता है विदाउट कंसिडरेशन। अब विदाउट कंसिडरेशन अगर आपको याद हो तो मैंने आपको छः तरीके के विदाउट कंसिडरेशन, सात, सात तरीके के एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट बताए थे आपको, था कि नहीं था? एक तो एजेंसी वाला था, एक आपका म्यूचुअल लव एंड रिलेशन वाला था, एक आप नेचुरल लव एंड अफेक्शन वाला था, एक आपका क्या था कि टाइम बियरर डेप्ट था, एक आपका प्रोमिसरी था, था कि नहीं था? तो ये बेलीमेंट था। तो इन सब में क्या था कि भाई मैं जितने तक आपको दूंगा उतने तक ही आपसे रिस्पॉन्सिबिलिटी लूँगा। जैसे टाइम डेप्ट में ये था कि एग्जाम्पल भी अगर आपको मैंने एक, एक याद दिलाया था, एक बताया था कि ए और बी थे, ए ने बी को दस हज़ार रुपये का लोन दिया, तीन साल उसने कुछ नहीं मांगा, टाइम बियरर लिमिट के हिसाब से ख़त्म हो गया। ए ने बाद में आके कहा कि भाई मैं आपको आठ हज़ार रुपये दे दूँगा तीन साल के बाद, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी मैंने कितने रुपए की ली, आठ हज़ार की ना, तो आठ हज़ार ही मैं पेमेंट करूँगा, इससे ज़्यादा कोई पेमेंट नहीं करूँगा। पॉइंट समझ में आ गया? यानी जब मैं पार्टनर हूँ तो मेरी जितनी अथॉरिटी है उसी अथॉरिटी के आधार पे ही आप मेरे को क्या करा पाओगे, इन्फोर्स करा पाओगे, इससे ज़्यादा आप मेरे को इन्फोर्स नहीं कर सकते। पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? अब इसमें आपका देखिए, फिर आगे पॉइंट क्या कहता है ज़रा देखिए। अच्छा एग्जाम्पल देखेंगे, कहता है certain person were found have been partner in the firm when the act is a consisting on the infringement of the trademark by the firm took place. It was a held that uh, where the liability of the damage arise out of the Alleged infringement it been the immaterial that damage across after the dissolution of the firm. जैसे क्या कहानी है इसमें, इसमें कहानी क्या है कि जैसे मान लीजिए एक फर्म है, ठीक है, अब उस फर्म का आ, क्या कहते हैं एक पेटेंट था या एक ट्रेडमार्क था, ठीक है, उसने रजिस्टर्ड करा रखा था। अब मान लीजिए, छोड़िए इस क्वेश्चन को एक मिनट के लिए छोड़ दीजिए, सुनिए ज़रा ध्यान से। जैसे मान लीजिए आपने एक ठो सिम लिया, ठीक है, और सिम आपने जब लिया तो सिम को आपने तीन साल उसको यूज़ नहीं किया, तो आपको भी पता है कि अगर आप तीन साल सिम नहीं यूज़ करते तो वो नंबर किसी और के नाम से रजि भेज दिया जाता है, ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ऐसा पता है कि नहीं पता आपको? बताइए, ये जानकारी है कि नहीं पता आप लोगों को? तो अगर आप सिम लेते हैं, तीन साल मत यूज़ करिए तो वो ऑटोमेटिक किसी और के नाम पे नंबर भेज दिया जाता है। तो मान लीजिए आपने ऐसा किया, अब जो नंबर था आपका वो किसी और के नाम पे चला गया, तो क्या आप कंपनी वाले को क्लेम कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते भाई। या तो आप रेगुलर रिचार्ज कराते रहिए, भले यूज़ करिए या ना करिए, भले यूज़ करिए या क्या करिए ना करिए। ठीक उसी प्रकार जब आप रजिस्ट्रेशन कराते हैं किसी चीज़ का, तो रजिस्ट्रेशन का भी एक टाइम लिमिट होता है। रजिस्ट्रेशन का एक क्या होता है, टाइम लिमिट होता है, और उस टाइम लिमिट के अनुसार, टाइम लिमिट से पहले वो किसी और को नहीं ट्रांसफ़र किया जाएगा जब तक वो टाइम है। लेकिन आफ्टर द टाइम एक्सपायर्ड क्या वो चीज़ दूसरे को ट्रांसफ़र की जा सकती कि नहीं की जा सकती? ट्रांसफ़र की जा सकती है। तो जब तक वो समय है तब तक आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तब तक आपकी अथॉरिटी है। जैसे ही समय समाप्त वैसे ही वो आपका क्या कर दिया जाएगा, वो किसी और को भी क्या किया जा सकता है, ट्रांसफ़र किया जा सकता है। फिर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और लाइबिलिटी वहाँ पे अराइज नहीं होगी। क्लियर हो गया पॉइंट। अब जैसे अगला पॉइंट कहता है कि liability of the firm for the wrongful act of the partner. अच्छा सर एक बात बताइए, मान लीजिए कोई पार्टनर गलती कर दिया या गलती से उसने कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, तो क्या उसके लिए भी क्या बाकी पार्टनर रिस्पॉन्सिबल रहेंगे? देखो अगर उसकी अथॉरिटी है तब रहेंगे भाई, ह्यूमन एरर हो सकता है, ऐसा नहीं। देखो थर्ड पार्टी को तो पेमेंट करना ही करना है। एक चीज़ जान लीजिए, जैसे एक हज़ार के जगह दस हज़ार के जगह आपने अगर एक लाख ले लिया तो बैंक को तो एक लाख लौटाना है ही है, लेकिन सवाल ये उठता है कि अब ये पैसा लौटाएगा कौन, अब ये पैसा लौटाएगा कौन? तो इसका मतलब ये है, देखो जैसे इस केस में अगर आप राम को रिस्पॉन्सिबल बोल सकते हो, राम दे भी देगा भी पैसा, ऐसा नहीं कि नहीं देगा, लेकिन वो बाद में श्याम से वो पैसा क्या ले लेगा, वापस भी ले लेगा। श्याम से वो पैसा क्या करेगा, वापस ले लेगा, क्योंकि राम और श्याम के झगड़े में बैंक को तो नुकसान हो गया ना। बैंक कहेगा हमको इससे मतलब नहीं है भाई, हमको हमारे पैसे से मतलब है, हमको हमारे क्या किससे मतलब है, पैसे से मतलब है। पॉइंट क्लियर हो गया। अब देखिए इसमें क्या लिखा है, कहता है कि when where Where by the wrongful act or omission of the partner in the ordinary course of the business of the firm or with the authority of his partner, loss or injurious is a cause to the any third party or any penalty is occurred, the firm is a liable uh, thereof the same extent as the partner. समझ में आ गया कि नहीं? गलती भी करोगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपकी लाइबिलिटी तो बनेगी ही बनेगी। थर्ड पार्टी को क्यों लॉस हो? एक बात बताइए, थर्ड पार्टी को क्यों लॉस हो? जैसे मान लीजिए दो लोग थे, क्लास आप में से ही कोई दो लोग गए किराए पे कमरा लेने के लिए, ठीक है। तो अब किराए पे कमरा लेने के लिए आप लोग गए, ठीक है। मान लीजिए एक का नाम था गोपाल और एक का नाम था आपका सुमित। तो गोपाल और सुमित मिलकर कमरा लेने गए, कमरे का किराया आ गया दो हज़ार, ठीक है। अब मान लीजिए तीस दिन में से सुमित सिर्फ पाँच दिन उस कमरे में रहा और मकान मालिक को कितना देगा सुमित? पाँच दिन रहा है खाली, पाँच हज़ार, पाँच दिन रहा है तो भी क्या वो एक हज़ार देगा? तो यार उससे क्या मतलब है, मकान मालिक को क्या मतलब, मकान मालिक को किससे मतलब है? दो हज़ार से मतलब है। वो, वो ये नहीं देखेगा कि गोपाल तीस दिन का तीस दिन रहा है या सुमित का सुमित तीस दिन रहा है, उसको उससे नहीं मतलब है। थर्ड पार्टी कभी हेडेक पालती ही नहीं है। थर्ड पार्टी सीधा कहती भैया मुझे मेरे पैसे दे दीजिए, मुझे मेरे पैसे चाहिए। इसमें कहता है एनालिसिस, हाँ मतलब पैसा देना पड़ेगा। और मान लीजिए अगर गोपाल ने दे दिया, गोपाल ने दे दिया, सुमित ने नहीं दिया, तो सुमित से बाद में गोपाल क्या कर सकते हैं, रिकवर कर सकते हैं। इसमें क्या लिखा है, एनालिसिस ऑफ द सेक्शन 26 कहता है the firm is a liable to the extent as a partner और any loss of injurious cause the, to the third party by the wrongful act as a partner if they are done by the partner while acting. इसमें कहता है in the ordinary course of the business of the firm with the authority of the partner. अब एग्जाम्पल के लिए देखिए क्या लिखा है, कहता है one of the two partner in coal mine act as a manager was a guilty, the person is a negligence is omitted to have the shift of the mine properly fitted. As a result thereof, the injury, injury was caused by the workman. The other partner was also held responsible in the same. समझ में आया कि नहीं आया? इसमें ये कहता है कि दो पार्टनर थे, दो पार्टनर में से एक पार्टनर ने एक वर्कर को गलती से उस जगह पे भेज दिया जहाँ पे वो कुछ डैमेज मतलब कुछ खतरा था।
अब खतरे पे जगह पे गया है तो सीधी सी बात है चोट चपेट लग गई। तो चोट चपेट अगर लग गई है तो सीधी सी बात है जिसने भेजा वो तो रिस्पॉन्सिबल है ही है, और साथ ही साथ में वो जो बाकी पार्टनर जो अपने ऑफिस में बैठ के मस्त एसी की हवा ले रहा था वो भी रिस्पॉन्सिबल है। क्यों? क्योंकि आप फर्म हैं, क्योंकि आप क्या हैं, फर्म हैं। पॉइंट क्लियर हो गया। फिर कहता है liability of the firm for the misapplication by the partner. Liability of the firm for the misapplication by the partner. क्या लिखा है इसमें? कहता है a partner acting with within the apparent authority, a partner acting within the apparent authority receiving the money or a property from the third party and misplaced. जैसे आप पार्टनर हैं, आपने अपने थर्ड पार्ट थर्ड पार्टी से पैसा रिसीव किया या कोई प्रॉपर्टी रिसीव किया, और पैसा और प्रॉपर्टी रिसीव करने के बाद आपने उसका इस्तेमाल अपने लिए किया। आपने उसका इस्तेमाल किसके लिए किया? अपने लिए किया। मतलब बाकी देखो, जो थर्ड पार्टी है पार्टनर को अगर पैसा दे रही है तो इसका मतलब ये है कि वो फर्म को पैसा दे रही है। किसको दे रही है पैसा? फर्म को पैसा दे रही है। और अगर फर्म को पैसा दे रही है तो उससे ये मतलब नहीं है कि तुम पार्टनर हो, तुम क्या हो, मैं तो तुम्हारे फर्म के नाम पे दे रहा हूँ ना भाई। ये भी तो आप देखो। तो क्या अन्य पार्टनर भी उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे? अरे भाई हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबल होंगे। थर्ड पार्टी को तो पैसा देना ही देना है। बाद में भले उस पार्टनर से आप पैसा ले लीजिए, पर लेना ही पड़ेगा। अभी तो आप सोचो, तो क्या करना पड़ेगा? लेना ही पड़ेगा। जैसे जब ये सुमित और गोपाल गए थे किराए लेने के लिए, किराए पे कमरा लेने के लिए, तो मकान मालिक कहेगा मेरे को दो हज़ार से मतलब है, मुझे दो हज़ार चाहिए। मैं आपको ये गोपाल और सुमित की बात बत छोड़ो, मैं अपनी आप खुद की बात बता रहा हूँ। मैं गया था और मेरे साथ एक लोग और गए थे, ठीक है। तो जो मकान मालिक हैं उन्होंने कहा हाँ मैं सिर्फ विपुल को जानता हूँ। उन्होंने साफ साफ बोला मैं सिर्फ विपुल को जानता हूँ, आप विपुल के थ्रू आए हो वो बात अलग है, मुझे तो सिर्फ विपुल के साथ कॉन्ट्रैक्ट रखना है। आज भी, आज की भी डेट है, पिछले एक साल से मैं स्वयं जाके इनको पर्सनली ट्रांसफ़र करता हूँ, ठीक है, मकान मालिक को भाई, ठीक है। तो अब ये दूसरा वाला व्यक्ति मेरे को पैसा दे या ना दे या बाद में दे, लेकिन मुझे तो डायरेक्ट मकान मालिक को देना है ना, वो लॉस क्यों बियर करे यार, ये भी तो आप सोचो। होटल पे चार लोग खाना खाने गए और चार में से एक ने ज़्यादा खा लिया, एक ने कुछ खाया ही नहीं, तो होटल वाला क्या कहेगा, पैसा तो मुझे सबसे चाहिए ना, और अगर पैसा नहीं दोगे तो चारों बर्तन मांजो।
अब वो थोड़ो ना, वो भैया हमने तो कुछ खाया नहीं, हम काहे मांजे। अरे भैया तुम बैठे थे, तुम बैठे थे, तुमको भी मांजना पड़ेगा, चलो तुम पानी भरो खाली। तो फर्म हो, बार बार एक ही चीज़ बोल रहा हूँ, collection of partner means every partner is a responsible for the any partner act. ठीक है, अब इसमें क्या कह रहा है कि the firm in the course of its business receive money और a property from the third party and the money or a property is a misapplied by any of the partner while it is a, it is the in the custody of the firm, the firm is a liable to make good the loss. ठीक? फिर आगे पॉइंट क्या कहता है, देखिए अब इसी को हम एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस करने से पहले एक छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं। कहता है A B C are the partner place in the car parking, P stand his a car in the parking place, but A sold out the car to the stranger. For the liability, the firm is a liability, the firm is a liable for the act of the A. समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया कि नहीं आया? अरे यार ए ने बेच दिया, देखो देखो देखो, हाँ भाई एक बात बताइए, ए बी सी पार्टनर थे, ए बी सी क्या थे आपके पार्टनर थे, और कार पार्किंग में इनका फर्म था, मान लीजिए पी की कार थी, पी अपनी गाड़ी खड़ी करने आया, ए ने बेच दिया गाड़ी, ए ने गाड़ी बेच दिया, बड़ा शाना आदमी है। पी की, पी की गाड़ी किसने बेच दी? ए ने बेच दी। तो अगर ए ने बेच दी तो क्या बी और सी कंटाप खाएंगे कि नहीं खाएंगे? खाएंगे। आपको अगर एक ठो पिक्चर याद हो हेरा फेरी, तो हेरा फेरी में बाबू राव एक ठो बात कहता था, कहता था कि अगर राजू दो झापड़ खाएगा तो श्याम भी दो झापड़ खाएगा, और अगर श्याम दो झापड़ खाएगा तो मैं भी एक ठो खा लूँगा। मतलब बाबू राव खुद कह रहा था अपने आप को लेकर। तो क्यों? क्योंकि they are the partner, they are the क्या पार्टनर, ठीक है। तो उसने यही कहा था। अगर चाहे आप फर्स्ट पार्ट में देखें, सेकंड पार्ट में देखें, सब पार्टनर की तरह ही काम कर रहे थे, पार्टनर की तरह ही चोरी किए थे, पार्टनर की तरह ही अय्यासी भी किए थे। ऐसा नहीं कि पैसा आने के बाद सब अलग-अलग हो गए थे। देखे थे कि नहीं देखे थे आप लोग पिक्चर? तो सोच लो वही हैं वो लोग। एक गलती करेगा, देखा जाए, देखा जाए तो राजू और श्याम की ही तो हीरो हीरोइन थी। बाबू राव को तो ना पहले पार्ट में कोई मिला ना दूसरे पार्ट में कोई मिला, लेकिन बाबू राव बचाने पहुंचे कि नहीं पहुंचे? मतलब they are also responsible for the girlfriend of the Shyam and Raju. <laughs> <laughs> समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, ठीक है, चलो अब देखो कुछ चीज़ें अब जा-, अब ज़्यादा समझ में आने लगेगा, है। आगे देखो, हाँ <laughs> चलो अब देखिए आगे देखेंगे, कहता है right of a transfer of the partner interest. Sir right of transfer of partner interest, क्या ऐसा हो सकता है क्या कि हम अब पार्टनर अपना इंटरेस्ट किसी को ट्रांसफ़र कर दें? ऐसा हो सकता है? देखो कंसर्न के साथ हो सकता है। इसके लिए, इसके लिए देखो एग्जाम्पल है क्या यहाँ मेरे पास? एग्जाम्पल नहीं है, कोई बात नहीं, एग्जाम्पल नहीं है तो फिर अब अभी अब आपको देखते हैं, देखते हैं। देखिए इसमें क्या लिखा है, the transfer by the partner, पढ़िए ज़रा यहाँ पे क्या लिखा है। <clears throat> कहता है, अ, a transfer by the partner of his interest in the firm either the absolute और मॉर्टगेज और by the creation him a charge on such interest, uh, does not entitle his a transferee during the continuous of the firm to the interfere the conduct of the business or require account or inspect the books of the account, but entitled to transferee only to receive the share of the profit or of the transferring partner, and transferring shall be accepted account the profit agreed by all the partners. मैंने क्या कहा कि आप ट्रांसफ़र तो कर सकते हो, लेकिन transfer consent of all partner के हिसाब से कर सकते हो। यानी अगर पार्टनर एग्री नहीं है, ध्यान से सुनिएगा, दस पार्टनर थे, दस में से नौ एग्री हो गए, एक नहीं एग्री है, तो भी आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। और जिसको आप ट्रांसफ़र करोगे, एक बात याद रखिएगा, जिसको आप क्या करोगे, ट्रांसफ़र करोगे, वो सिर्फ क्या रिसीव करेगा? देखो transferee only to receive share of the profit, transferee only receive share of the profit, वो सिर्फ प्रॉफिट को रिसीव करेगा, काम में नहीं उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, उसके काम में उसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रहेगी। समझ में आ गया इतना? जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि जैसे मान लीजिए एक राम थे और दूसरे आपके क्या थे, श्याम थे, ठीक है, राम है श्याम है। अब इनको एक कॉन्ट्रैक्ट मिला और वो कॉन्ट्रैक्ट था मान लीजिए रोड बनवाने का, ठीक है। तो श्याम, अ, माफ़ करिएगा, हाँ श्याम पर्सनली उस काम को करने लगा और राम, क्योंकि दोनों लोग करना चाहते थे, भाई दोनों लोग कर सकते हैं, करना चाहते हैं, क्या दोनों लोग कर सकते हैं? तो राम अब्सेंस रहने लगा। तो राम ने क्या किया कि आ, किसी कारणवश वो काम कंटिन्यू नहीं कर रहा था, तो उसने क्या किया कि मोहन को अपनी जगह पे भेज दिया। मोहन को अपनी जगह पे क्या कर दिया, भेज दिया कि भैया जाओ तुम श्याम के साथ काम करो, ठीक है। तो अब यहाँ पर एक बात बताइए, जो अथॉरिटी राम की है क्या वही अथॉरिटी मोहन की भी है?
अब आप कहोगे सर एक तरीके से तो हाँ, लेकिन श्याम किससे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहेगा, श्याम किससे कंसर्न करना चाहेगा, मोहन से कंसर्न करना चाहेगा या श-, राम से कंसर्न करना चाहेगा? राम से करना चाहेगा। भैया श्याम और मोहन पार्टनर नहीं है, बल्कि पार्टनर कौन है? श्याम राम का पार्टनर है और मोहन किसका पार्टनर है? राम का पार्टनर है। समझ में आ रहा है आपका? तो आप अपना इंटरेस्ट ट्रांसफ़र कर सकते हो, नो डाउट कर सकते हो, लेकिन कंसर्न पे तो ट्रांसफ़र करोगे ना। भाई राम ने श्याम को फ़ोन करके बोला होगा, भाई मैं एक लड़का भेज रहा हूँ जिसका नाम मोहन है, वो, वो आपके साथ मेरे जगह पे काम करेगा। तो ठीक है, काम करने दो ना, काम करने दो। अच्छा एक बात बताओ, क्या मोहन, अ, किताबों को देख सकता है? क्या किताबों को देख सकता है? एक बात बताइए, क्या बु-, नहीं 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 बताइए, राम के कंसर्न पे नहीं, मैं आपसे सिर्फ ये पूछ रहा हूँ, थोड़ा सा प्रैक्टिकली आप सोचिए, क्या मोहन जितना हक राम का है, क्या उतना हक श्याम का भी है, सॉरी मोहन का भी है? नहीं ना। राम ने श्याम से कहा भाई वो बुक्स ऑफ Account देना, श्याम देगा कि नहीं देगा? देगा, देगा। लेकिन अगर यही शब्द मोहन के होते तो बताइए, देगा कि नहीं देगा? आप, आप अपने आप को सोचो ना कि आप श्याम हो, आप अपने आप को सोचो कि आप श्याम हो, मेरे को एक मिनट के लिए मान लो कि मैं रा-, मोहन हूँ, मैं आपसे कहूँगा भैया वो ज़रा बुक्स ऑफ Account चेक कराना, भैया वो ज़रा थर्ड पार्टी को पेमेंट करना है, बताओ कैसे पेमेंट करना है, लाओ हम चेक से साइन कर दें। तो क्या आप ये अथॉरिटी मेरे को दोगे? आप क्या कहोगे, जा भैया काम करा, जा पहले राम से बात कर ले, है ना। तो श्याम किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, मोहन के लिए रिस्पॉन्सिबल है या स-, अ, राम के लिए रिस्पॉन्सिबल है? श्याम राम के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ना कि मोहन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। देखो यहाँ पे एक चीज़ लिखी है, शब्द पढ़िए, कहता है do not entitle to the transferee during the continuous of the firm to the interfere the conduct of the business. आगे क्या लिखा है, और रिक्वायर Account. क्या लिखा है, डू नॉट इंटाइटल, राइट ही नहीं है उसके पास यार। फिर आगे क्या कहता है, रिक्वायर ऑफ द Account या inspect of the books of the firm. मतलब ना तो वो Business में वो भाग तो लेगा, Business में वो भाग ले सकता है, लेकिन ये कहिए कि इंपॉर्टेंट मैटर पे डिसीजन ले ले, वो नहीं। तो काम करना है एज अ वर्कर आप काम करो, आप इंपॉर्टेंट डिसीजन पे बात नहीं करोगे, हम आपसे बात ही नहीं करेंगे। You are not a partner यार, you are just a employee, you are just a क्या एम्प्लॉय। ये भी तो आप देखिए।
एक बात बताइए, अगर मैं कोचिंग में नहीं हूँ और मान लीजिए जो कोई दूसरे सर हैं, तो क्या वो मेरे बिहाफ पे डिसीज़न ले सकते हैं क्या? सोच के जवाब दीजिए, क्या मेरे बिहाफ पे डिसीज़न ले सकते हैं? आंसर है नहीं। मेरी चेयर पे वो बैठ सकते हैं। मैं बोलता हूँ मेरी चेयर पे तो बच्चे भी बैठ जाते हैं, लेकिन क्या वो मेरे, अ, मेरी तरह ही डिसीज़न ले पाएंगे? और अगर वो लेंगे भी तो क्या सामने वाला मानेगा क्या? वो नहीं मानेगा, पूछेगा कौन हो आप, कौन हो आप, you are the partner? No sir, I am not a partner. फिर जब आप हैं ही नहीं कुछ तो मैं आपको फिर क्यों ये बोलूँ? बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ठीक है, फिर आगे क्या कहता है? कहता है if the firm is a dissolve और if the transferring partner cease to the partner, the transferee is the entitled against the remaining partner to receive the share of the assets of the firm which the transferring partner is entitled for the purpose of ascertaining the share the account, uh, as from the date of the dissolution. मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो ट्रांसफरी पार्टनर है, मतलब जिसको ट्रांसफ़र किया गया है शेयर, वो फर्म को डिसॉल्व करेगा, और अगर फर्म को डिसॉल्व उसने किया, अगर फर्म डिसॉल्व हुई तो उस दिन उसका जो शेयर ऑफ द प्रॉफिट है वो, वो प्राप्त करने का उसको अधिकार है। शेयर ऑफ प्रॉफिट पाने का उसको क्या है? अधिकार है। शेयर ऑफ एसेट्स उसको पाने का क्या है? अधिकार है। इससे आप वंचित नहीं कर सकते। बताइए, बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? चलें आगे बेटा, आगे देखिए। अच्छा, कुछ ऐसे बच्चे हैं क्लास में जो पढ़ते पढ़ते Instagram चलाने लग रहे हैं। उनसे निवेदन है कि बेटा क्लास में ध्यान दें, Instagram पे चलाएं नहीं। अच्छा, चला भी रहे हैं तो मेरी ही फ़ोटो लाइक कर रहे हैं। <laughs> मतलब बड़ी दुविधा है ऐसी, हम कुछ बोल भी नहीं सकते। बताइए सर, आप ही को तो लाइक कर रहे थे, हैं? समझ में आया? तो अगर आप ऐसी हरकतें कर रहे हैं तो कृपया करके ऐसी हरकतें ना करें, ठीक है बेटा। हाँ, मतलब Instagram पाँच मिनट चलाए, उसके बाद कहना चलो एक तो फोटो सर की लाइक कर दें, सर भी खुश हो जाएंगे। आइए देखिए क्या कहता है। A share in a partnership is a transfer, uh, like any other property, but as a partnership relation is based on the mutual confidence. As a assignee, the partner is the interest by the sale, mortgage or otherwise cannot enjoy the same, same right or a privilege as the original partner. ये लाइन समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ये लाइन समझ में आई कि नहीं आई? भैया जो पार्टनरशिप होता है वो म्यूचुअल कॉन्फिडेंस पे बेस होता है। मैं अपना शेयर ऑफ इंटरेस्ट क्या कर सकता हूँ, ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, लेकिन आपको सेम राइट और सेम प्रिविलेज नहीं मिलेगा उस ओरिजिनल पार्टनर की तरह।
क्या मिलेगा आपको? आंसर है नहीं मिलेगा। क्लियर हो गया। आगे क्या कहता है, the right of such is a transferee are as follow. मतलब उस ट्रांसफरी का क्या राइट है? सबसे पहला राइट है क्या, देखिए कहता है during the continuous of the partner such transferee is a not entitled. जो ट्रांसफरी है वो ये कार्य नहीं करेगा। और वो क्या कार्य है? सबसे पहला कि कंडक्ट द Business, वो Business में क्या करेगा, हस्तक्षेप नहीं करेगा। कंडक्ट द Business, Business के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करेगा। Account जांच पड़ताल नहीं कर सकता। इंस्पेक्ट बुक ऑफ, अ, जो, अ, Account है उसको मांगेगा नहीं, उस Account की जांच पड़ताल वो नहीं कर सकता। आगे, he is only entitled to receive क्या आपका शेयर ऑफ द प्रॉफिट। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? फिर आगे क्या, आगे क्या लिखा है, the transferee partner and he is a bound to accept the profit as agreed by the partner, he can not challenge the account. यानी जितना मिल रहा है बाबू उतने में खुश रहो, इससे ज़्यादा ना उड़ो, नहीं उड़ा दिए जाओगे। है ऐसा भी कुछ होगा कि ना? ठीक है, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? और in case of the dissolution, in case of the क्या डिसोल्यूशन, तो ही receive, he receive the share of the assets of the firm, मतलब जितना उसका शेयर है उतना वो क्या करेगा, रिसीव करेगा। बताओ समझ में आ गया पक्का? और साथ ही साथ अगर वो चाहे तो अपने शेयर ऑफ प्रॉफिट को भी क्या कर सकता है, असर्टेन कर सकता है। यानी डिसोल्यूशन के केस में तो चेक कराना ही पड़ेगा भाई। डिसोल्यूशन का केस का मतलब ये नहीं कि आप किताबों को ऐसे बंद करके लेके चले जाओगे, उसको भी तो जांचने का अधिकार है कि मेरा कितना हिस्सा बन रहा है, कितना नहीं बन रहा है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अच्छा, आपको एक चीज़ और मैं बताऊं, अभी, अ, क्या हुआ था कि मान लीजिए, अ, आपको मैं रियल लाइफ का एग्जांपल देता हूँ। तीन लोग थे, ठीक है, इनका नाम ए है, इनका नाम बी है, इनका नाम क्या है, सी है। तो ए बी सी ने मिलकर कॉन्ट्रैक्ट किया, मतलब एज अ पार्टनर की तरह, अ, काम को करने का स्टार्ट किया। अब इनकी फर्म, फर्म ने एक कॉन्ट्रैक्ट उठाया और कॉन्ट्रैक्ट मान लीजिए वही रोड बनवाने का था, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट उठाया। अब देखिए ये जो बी और सी हैं, ध्यान से सुनिएगा, ये जो बी और क्या हैं, सी हैं, ये पार्टनर किसके हैं, ए के हैं। यानी आप ये भी कह सकते हो कि ए बी सी तीनों पार्टनर हैं, लेकिन जो काम उठाया गया वो किसके नाम पे उठाया गया, ए के नाम से उठाया गया।
किसके नाम से उठाया गया? ए के नाम से। अब आप कहोगे सर ऐसा कैसे हो सकता है? अरे ए बी सी में ओरल पार्टनरशिप थी यार, अब तो उठा सकते हैं कि नहीं उठा सकते ओरल पार्टनरशिप? और जो फर्म किसके नाम से बनाया गया? ए के नाम से, क्योंकि ए के नाम से बन रहा, चल रहा था। तो ए ने अपने नाम से काम उठाया और बी और सी के साथ मिलकर as a partner, as a partner काम किया, ठीक है। एज अ पार्टनर क्या किया? काम किया। अब due to reason, due to any reason मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट में प्रॉफिट होने के जगह क्या हो गया? लॉस हो गया। तो क्या इस लॉस की रिस्पॉन्सिबिलिटी अब कौन उठाएगा? तीनों उठाएंगे कि खाली ए उठाएगा? सोच के जवाब दीजिएगा, ठीक है। हाँ देखो, अब देखो यहाँ पे चीज़ें समझो। अगर मान लीजिए ए ने रिस्पॉन्सिबल, आपका कहना है कि सर बी और सी रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे, खाली ए रिस्पॉन्सिबल होगा। अच्छा, अगर मान लीजिए जिसने कॉन्ट्रैक्ट किया था, जिसने कॉन्ट्रैक्ट दिया था, अगर वो जेल भेजने की बात करे तो किसको जेल भेजेगा? ए को, बी को या सी को? लेकिन काम तो तीनों कर रहे थे ना एज अ पार्टनर, लेकिन नाम किसका था? ए का। तो जेल जाएगा कौन? ए जाएगा। तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके सर पे आ गई? ए के द्वारा। सही है कि नहीं है? इसका मतलब ये है कि अगर आपके कागज़ मजबूत हैं तो आप बचे हैं, और अगर आपके कागज़ मजबूत नहीं हैं लपेट उठोगे बेटा, जान लीजिए। बी और सी का तो नाम ही नहीं है कहीं फर्म में दूर दूर तक, लोग तो जान ही नहीं रहे हैं कि बी और सी कौन है। नाम किसका चल रहा है? ए का ना, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी किसकी होगी? ए की होगी। समझ में आ गया? समझ में आ गया? चलो आगे देखो। हाँ अच्छा, अब बात कर लेते हैं माइनर की। बात कर लेते हैं आपकी किसकी? माइनर की। Minor admitted to the benefit of the partnership. आपको अच्छे से पता है कि माइनर सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ के लिए आता है, और वो किसके लिए आता है? पार्ट ऑफ प्रॉफिट के लिए आता है, यानी प्रॉफिट से ही वो बात करेगा, लॉस में उसका कोई भी, लॉस में उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन हाँ, लॉस की वो भरपाई करेगा, ऐसा नहीं कि वो नहीं करेगा। अब आप कहोगे सर ऐसी किसी बात कर रहे हो आप, लॉस की भरपाई कैसे करेगा? अरे वो नहीं करेगा, उसकी जो पार्ट ऑफ एसेट्स है ना, सिर्फ उस एसेट्स तक ही वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा वो, ठीक है। आगे देखो, आप पढ़ते हैं इसमें कहता है a person who is a minor according to the law which is a subject may not the partner of the firm. इतना तो पॉइंट क्लियर हो गया ना। अच्छा, अप, अपने इंडिया में माइनर की जो एज है वो कितनी है? अठारह, लेस देन अट्ठारह, अठारह हो गए तो then you are the major. Less than अठारह यानी सत्रह साल तीन सौ।
चौंसठ दिन, पैंसठ नहीं, चौंसठ या पैंसठ, मतलब रात के जैसे बारह बजे you are become a major. ठीक है, अपने इंडिया में तो कुछ नहीं, हमने दूसरे देश का एक ठो कल्चर सुना है, बताएँ आपके साथ आपको, दूसरे देश में जब कोई भी बच्चा या बच्ची अट्ठारह का हो जाता है ना, तो उसको डेट पे भेजा जाता है। देखो, अरे किसी के साथ नहीं, मतलब अपने, ठीक है, समझ गए, दोस्त के साथ। अब डेट पे क्या होता है ये तुम लोगों से ज़्यादा कौन जान सकता, ठीक है। मतलब हमको साला एक चीज़ नहीं समझ में आती कि उनके माता पिता को इतनी क्या चुल मची है कि अट्ठारह हो जाएगा, मतलब अच्छा अट्ठारह से पहले दारू नहीं पीना, मतलब अट्ठारह हो जाएगा तो अट्ठारह के बाद दारू पियो। हमारे यहाँ तो साला चौबीस साल के लड़के को भी अगर पिता देख लें दारू पीते हुए ना, या उन कंटाप मारेंगे कि फिर हाँ लय लाठी लय लाठी वाला सेवन होता है। और गलती से अगर हम लोगों को कहीं देख लें, ओहो किसी के साथ बतियाते हुए, ओ हो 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 आ हा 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 हा, ऐसा ऐसा, बस आगे मत बुलवाओ यार, ठीक है। हमारे पिताजी तो हम दिल्ली में जब पढ़ाई करते थे तो हमारे पिताजी एक लोग को रखे थे कि देखो कहीं लड़का हमारा बर्बाद ना हो जाए। हमारी हमारी सारी घटनाएँ हमारे पिताजी को मिलती थी। हम कहते थे बताओ हम इंडिपेंडेंट होने आए थे, हम इंडिपेंडेंट होने आए थे, ये लोग जीने नहीं देंगे हमको। होता है बेटा, कभी कभी होता है ऐसा, ठीक है। देखो एक चीज़ जानो, हम इंडियन बहुत खुश नसीब हैं कि हमको ऐसे माता पिता मिले हैं, ठीक है। वरना अमेरिका में क्या होता है कि अगर एक <laughs> meet your new father, America में क्या होता है, meet your new father, mute meet your new mom. हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता भाई, हमारे यहाँ सात जन्मों तक का हिसाब चलता है। मतलब एक ही जन्म वाले जो पापा मम्मी है ना, वो आने वाले सात जन्म तक मिलेंगे, और वहाँ एक जन्म में सात बार मम्मी पापा मिलने के चांस हैं। <laughs> तो बताओ हम लोग का इंडिया बेस्ट है कि उनका बेस्ट है? अपना इंडिया बेस्ट है भाई, ठीक है। <clears throat> हाँ तो ठीक है, मस्ती मजाक अमेरिका में आप जाके कर सकते हैं, लेकिन रियलिटी जो जीने की है, कला है, वो इंडिया की से ही है, ठीक है। आओ आगे देखते हैं। और उत्तर प्रदेश तो खासकर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश खासकर बताओ कहाँ है, क्योंकि हमारी एक ऐसी धरती है उत्तर प्रदेश जो सर्वगुण संपन्न है।
इसी प्रदेश में देखा जाए तो आप सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा। आप अन्य जगहों पे जाओगे वहाँ पे क्लाइमेट का कुछ ना कुछ आपको प्रभाव मिलेगा, ये आप जानिए। क्लाइमेटिक चेंज बहुत है। दिल्ली में चले जाइए, महाराष्ट्र में चले जाइए, आसाम में चले जाइए, बंगाल में चले जाइए, वहाँ का क्लाइमेट यहाँ का क्लाइमेट ज़मीन आसमान का अंतर है। बिहार और यूपी का देखिए। और दूसरी बड़ी बात एक चीज़ जानिए, हमारे उत्तर प्रदेश में तीन तीन भगवानों की जन्मभूमि है भाई। बताओ कौन से? राम जी की अयोध्या, कृष्ण जी की मथुरा और बाबा भोलेनाथ की काशी। और बाकी अन्य किसी भी क्षेत्र में आप देखिए कहाँ हैं? है? देखो बाबा बजरंग बली की हम बात करेंगे ही नहीं। पूछो कहाँ है? नहीं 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 पूछो कहाँ है? आपने कभी किसी आ, आ, बंदर को, सॉरी बंदर बोल रहा हूँ मैं, आ, कभी घर बसाते देखा है? घर बसाते देखा है एक बंदर को? हर जीव अपना घोंसला बनाया है, है ना? हर जीव, लेकिन बंदर कभी अपना घोंसला नहीं बनाता। अब अब आप एक देखिए, आप एक चीज़ जान, जानिए, हम हम जितना हनुमान जी को मानते हैं, हम जितना हनुमान जी को मानते हैं उतना ही ज़्यादा इंडोनेशिया वाले भी मानते हैं। एक तो पिक्चर आई है, आपने देखा होगा, आ, क्या नाम है वो, ब्लैक पैंथर। ब्लैक पैंथर देखा आपने? तो ब्लैक पैंथर में वो जो मोटा सा भालू टाइप का इंसान था, वो क्या कहता है? Glory to Hanuman, glory to Hanuman. हमारे देश में उसको जब हिंदी में डब किया गया तो उस लाइन को ही काट दिया गया। ग्लोरी टू हनुमान को काट के उन्होंने कुछ और डाल दिया, लेकिन इंग्लिश वर्जन आप चेक करेंगे ना तो उसमें यही बोला गया है। मतलब वो लोग हनुमान जी को अपना क्या मानते हैं, चेन मानते हैं, मतलब हम हनुमान जी के वंशज हैं। तो सोचो वकांडा, वकांडा तक हमारे हनुमान जी गए हैं। देखिए कुछ पुराणों में के अनुसार हनुमान जी की शादी नहीं हुई थी, कुछ पुराणों के अनुसार हनुमान जी की शादी हुई है, और वो सिर्फ और सिर्फ एक सिद्धि प्राप्त करने के लिए शादी हुई है। बाकी आप धीरेन्द्र जी महाराज को सुनिए, बहुत कुछ बताएंगे, अच्छी अच्छी बातें, ठीक है, सुनिए आप वहाँ से। बाकी हनुमान जी की शादी हुई हो या ना हुई हो, लेकिन उनके लड़का तो है मकरा ध्वज। बताइए हमारे हनुमान जी के सब पसीने में इतना पावर है, इतना पावर है कि मकरा ध्वज आ गए, सोचिए, ठीक है। तो हनुमान जी के सर्वगुण संपन्न है भाई, हनुमान जी का तो कोई तुलना ही नहीं है किसी भी किसी के साथ। और आपको ये भी बता दें, पांच देवताओं में से एक देवता हैं जिनको चिरंजीवी भी बोला गया है, जिनमें हनुमान जी भी हैं, ये भी आप जानिए। आगे आइए, एक तो आपके हनुमान जी हैं, एक अश्वत्थामा हैं, और अश्वत्थामा भी चिरंजीवी हैं, हाँ ठीक है, खाटू श्याम हैं, और दो लोग और कौन हैं मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन तीन लोग तो हैं। अश्वत्थामा आज भी हैं, ठीक है, जैसे लगा था उनके रिश्तेदार हैं, हैं? हाँ, अश्वत्थामा, अश्वत्थामा को यार श्राप मिला था, ठीक है। चलिए आइए, फिलहाल अभी लौट के आइए, चलिए आइए आइए आइए, माइनर पे आइए, माइनर पे। <clears throat> कहता है कि, आ, but with the consent of all the partner for the time being he may be admitted to the benefit of the partnership. ये तो लाइन समझ में आ गई सबको ना। आगे कहता है such partner has a right to share the profit, share the property and the profit of the firm. यानी ये किसमें किसमें भाग लेगा बेटा, प्रॉफिट और प्रॉपर्टी दोनों में क्या लेगा, भाग लेगा, ठीक है। आगे as may be agreed upon and he may have access to access and inspect and copy of books of the account of the firm. मतलब ये किताबों को भी जांच पड़ताल कर सकता है, ये किताबों को भी क्या कर सकता है, जांच पड़ताल। यानी उस ट्रांसफरी की तरह नहीं है ये, ट्रांसफरी किताबों को जांच पड़ताल नहीं कर सकता था, कब करेगा, डिसोल्यूशन के केस में। लेकिन ये as a minor as a partner, तो consent of all the partner आया है ना, तो ये शेयर ऑफ प्रॉफिट में भी भाग लेगा, शेयर ऑफ प्रॉपर्टी में भी भाग लेगा, किताबों को देख भी सकता है, किताबों को इंस्पेक्ट भी कर सकता है। लेकिन बात अलग है कि समझ में आए या ना आए। अरे दस साल के लड़के को तुम बही खाता दे दो, क्या समझ में आएगा, ये बताओ। आगे कहता है सच माइनर आर, देखिए such minor share is a liable for the act of the firm but the minor is a not personally liable for any such act. मतलब minor share is a liable for the act of the firm. Minor share, minor नहीं लिखा है, माइनर शेयर। माइनर शेयर का मतलब क्या है कि अगर फर्म में लॉस हुआ तो जो माइनर का शेयर है उस लॉस के भरने के लिए यूज़ किया जा सकता है, लेकिन minor is a not a personally liable. यही बात मैं बार-बार कहता हूँ कि माइनर की जो लाइबिलिटी है to the extent of the property है, मतलब to the extent of minor share property है। समझ में आ गया बेटा? आगे क्या कहता है, कहता है such minor may not suit sue the partner for account और a payment of his share of the property और a profit of the firm save when severing in the, uh, severing in the connection with the firm, and in such case of the amount of his share shall be determined for the valuation made as far as possible in accordance with the rule of the contained in the section of the section 48. इसका मतलब क्या है, minor cannot sue the partner.
on the account of the payment of his a share of the property और प्रॉफिट ऑफ द फर्म। मतलब क्या है कि माइनर किसी भी पार्टनर के अगेंस्ट केस नहीं खे, खे, फाइल कर सकता कि भैया मुझे कम मिल रहा है, मुझे कम मिल रहा है। आप क्या कर सकते हो, आप बुक्स ऑफ Account देख लीजिए ना, आप बुक्स ऑफ Account क्या कर लीजिए, देख लीजिए। जैसे सपोज करिए कि पार्टनरशिप फर्म, पार्टनरशिप डीड बनी थी, तो पार्टनरशिप डीड में ये लिखा था, एक मिनट।